सो गाइस आज एक बहुत इंटरेस्टिंग इंसिडेंट हुआ मेरे साथ। मैं जस्ट instagram पे ब्राउज़ कर रहा था। मैं दिन में रेगुलरली instagram चेक करता रहता हूँ डीएम्स या कमेंट्स का रिप्लाई करने के लिए। तो एकदम मेरा नोटिफिकेशन पे ध्यान गया एंड मैं यहाँ पे आपको एक स्क्रीन रिकॉर्ड दिखाता हूँ जो मैंने इंस्टेंटली रिकॉर्ड कर लिया था। मैंने रियलाइज़ करा कि मेरे मतलब दो से तीन मिनट के बीच में अराउंड 500 फॉलोअर्स बढ़ गए, क्योंकि मैं रिफ्रेश नंबर्स याद रहते हैं। हम instagram पे जब होते हैं हमें याद होता है कि आज आज सुबह इतने फॉलोअर्स थे, अब इतने हो गए हैं। तो मैंने देखा मेरे अराउंड 400 या 500 फॉलोअर्स बढ़ गए विद इन वो दो या तीन मिनट में। सो मुझे लगा कुछ गलत हो रहा है। देन मैंने ध्यान से उन instagram हैंडल्स को देखा एंड तब जाके मुझे पता लगा कि ये जो फॉलोअर्स हैं ये फेक फॉलोअर्स हैं। मैं इस वीडियो में आपके साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर करूंगा और मुझे जितनी नॉलेज है इस टॉपिक पे और आप कैसे इसको प्रिवेंट कर सकते हो, इसके क्या बेनिफिट्स हैं, क्या माइनस पॉइंट हैं। So stay with me in this video जहाँ मैं अपना एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करता हूँ। अब सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि मुझे कैसे पता लगा ये फेक फॉलोअर्स हैं, और मुझे कम से कम पंद्रह लोगों ने डीएम करके पूछा था कि आप कैसे बोल सकते हो ये फेक फॉलोअर्स हैं, ये जेन्युइन भी हो सकते हैं। एक चीज़, मैं ना ही शाहरुख खान हूँ ना सलमान खान हूँ कि मुझे दो से तीन मिनट के बीच में 500 फॉलोअर्स मिले। मुझे पता है मेरे दिन में 200 से 300 फॉलोअर्स बढ़ते हैं 24 घंटे में। तो अगर ये चीज़ हो रहा है तो कहीं ना कहीं कुछ गलत जा रहा है। अब फेक फॉलोअर्स का अगर मैं एकदम सही वर्ड बोलूँ तो वो बॉट अकाउंट्स हैं। बॉट अकाउंट्स का मतलब होता है ऐसे अकाउंट्स जो सिर्फ इसलिए क्रिएट होते हैं कि वो मल्टीपल अकाउंट्स को फॉलो कर सकें, वो एक्टिव अकाउंट्स नहीं होते। इसका क्या रिलेशन है मैं अभी एंगेजमेंट के पार्ट पे आऊँगा, वहाँ मैं समझाऊँगा। सो ये बॉट फॉलोअर्स क्या होते हैं, ये आ, कोई कंपनीज या कोई इंडिविजुअल इतने अकाउंट्स बना लेता है कि अगर आप उनको पे करते हो तो वो आपको बहुत सारे फॉलोअर्स बल्क में दे देते हैं। अब मुझे नहीं पता कौन मेरे ऊपर इतना मेहरबान हुआ या कौन चाहता है कि मेरा अकाउंट बैन हो जो इतने फॉलोअर्स को पुश करा। तो एक चीज़ फेक फॉलोअर्स जो मैंने आइडेंटिफाई करा वो था कि मैंने हैंडल के नाम देखे जो अकाउंट के नाम होते हैं, और वो रैंडम अकाउंट्स थे, कुछ भी नंबर है, कुछ भी अल्फ़ाबेट्स हैं, कुछ भी डाला हुआ है। और जब मैं आपको यहाँ कुछ अकाउंट्स दिखा दूंगा खोल के, फॉलोइंग बहुत ज़्यादा है, फॉलोअर्स ज़ीरो है, पोस्ट ज़ीरो है, कुछ भी कंटेंट नहीं डाला, बस वो लोगों को फॉलो कर रहे हैं। तो उससे ये एक सबसे बड़ी निशानी होती है पता करने की कि कोई भी मतलब इतने 400-500 अकाउंट जिनके ज़ीरो पोस्ट हैं, ज़ीरो फॉलोअर्स हैं और सिर्फ फॉलोइंग है, तो पता लग जाता है कि ये फेक फॉलोअर्स हैं। और जब आप हैंडल्स देखोगे, सारे इंडिया से बाहर के नाम थे, कुछ भी रैंडम नाम है, कुछ भी है, तो मुझे पता लग गया कि ये फेक अकाउंट्स हैं। अब नेक्स्ट चीज़ आती है कि इसके माइनस पॉइंट्स क्या हैं। देखो, जब आपके अकाउंट पे अगर तो ये ऑर्गेनिकली आपको फॉलोअर्स मिल रहे हैं तो एक अच्छी चीज़ है, बट अगर ये ऐसे अकाउंट्स हैं जो एक्टिव नहीं हैं अब मैं टेक्निकली बताता हूँ क्या फ़र्क आता है। एग्जाम्पल लेते हैं, अगर मेरे दस हज़ार फॉलोअर्स हैं और पर पोस्ट मुझे एक हज़ार लाइक आ रहा है, तो अगर मैं एंगेजमेंट रेशियो लेता हूँ तो लेट्स सपोज दस परसेंट का रेशियो बन रहा है। अगर मेरे दस हज़ार में एक हज़ार FAKE FOLLOWERS बढ़ गए और वो ग्यारह हज़ार हो गए, बट अभी भी मेरे लाइक्स हज़ार ही हैं, बिकॉज ये जो बॉट अकाउंट्स होंगे ये एक्टिव नहीं होते हैं, ये जस्ट फॉलो करने के लिए यूज़ होते हैं, ना ये कमेंट करेंगे, ना लाइक ना शेयर, तो इनका एंगेजमेंट ज़ीरो रहता है आपके पोस्ट पे। तो इसीलिए अब आपका जो दस परसेंट एंगेजमेंट था शायद वो आठ या नौ परसेंट हो जाएगा, और और FAKE FOLLOWERS बढ़ेंगे तो वो और कम होता जाएगा। तो जितना एंगेजमेंट रेट आपका कम होता जाएगा उतने आपके पोस्ट रिकमेंडेशन में कम आएंगे, या ऑल ओवर एंगेजमेंट अगर कम होगा तो इन फ्यूचर अगर कोई ब्रांड आपके साथ कोलैबोरेट करना चाह रहा है तो वो आपको नहीं प्रेफर करेगा, बिकॉज आजकल बहुत से ऐसे वेबसाइट्स हैं जहाँ पे आप जाके सर्च कर सकते हो कि इस अकाउंट का एंगेजमेंट रेट कितना है, और अगर उसका एंगेजमेंट रेट बहुत ख़राब होगा तो कोई भी ब्रांड आपको अप्रोच नहीं करेगा, बिकॉज साफ साफ पता लग जाएगा कि ये फॉलोअर्स खरीदे हुए हैं। जो कि बहुत से ऐसे अकाउंट्स हैं instagram में जो लोग फॉलोअर्स खरीदते हैं regularly, they are doing this thing but somehow they are working out. तो मैं ये सजेस्ट करूँगा, अगर, क्योंकि मेरे साथ क्या हुआ था, मैं ऑनेस्टली बताऊँ, जब फॉलोअर्स इतने बढ़े ना, एक बार कोई सबके माइंड में आता है, आपके माइंड में भी आएगा कि यार फ्री के फॉलोअर्स आ रहे हैं तो आने दो, क्या इशू जाता है। बट मुझे ऐसे फॉलोअर्स नहीं चाहिए जो आ, पहली चीज़ बॉट अकाउंट्स हों, FAKE FOLLOWERS हों, एंड ऐसे फॉलोअर्स हों जिनका मुझे कुछ यूज़ नहीं है, ना एंगेजमेंट है, ना वो मेरे आ, से बात करेंगे, ना डिस्कशन करेंगे, ना कमेंट करेंगे। सो फॉर मी वो मैटर नहीं करता। अगर नंबर बढ़ने ही हैं तो ऑर्गेनिकली बढ़े, मेरे आर्ट, मेरी क्रिएटिविटी या मेरी वीडियोस की वजह से बढ़े, तो वो एक मुझे ज़्यादा बेटर इनकरेजमेंट देगा एज़ कम्पेयर टू मेरे पास ऑल्टरनेट है। मैं आज पाँच हज़ार खर्च करके मैं इतने फॉलोअर्स ले सकता हूँ कि I can easily cross one lakh followers, but वो अप्रोच मैं एथिकली नहीं लूँगा। तो अगर आप टेम्प्ट होते हो, आई वुड सजेस्ट मत होना, बिकॉज एंगेजमेंट रेट जब ख़राब होगा ऑल ओवर पूरा instagram अकाउंट आपका डूब जाएगा, वो जस्ट थोड़े फॉलोअर्स के चक्कर में लॉन्ग टर्म आप नहीं जा पाओगे। अब आते हैं सबसे मेन चीज़ पे कि इसको प्रिवेंट कैसे करें और मैंने इस चीज़ को कैसे रोका। शायद अगर मैं ये 500 फॉलोअर्स पे नहीं रोकता तो अभी ये तीन चार या पता नहीं पाँच हज़ार फॉलोअर्स बढ़ चुके होते हैं। और मैंने सबसे पहले क्या चीज़ करी, and thanks to you guys जो मुझे instagram पे फॉलो करते हो, डीएम करते हो, चार पांच लोगों ने मुझे सजेस्ट किया कि यार जल्दी से अपने अकाउंट को पब्लिक से प्राइवेट कर दो। तो मेरा अभी अकाउंट जो था वो क्रिएटर अकाउंट था। क्रिएटर अकाउंट में आप अकाउंट को प्राइवेट नहीं कर सकते। तो सबसे पहली चीज़ मैंने क्या किया, मैंने क्रिएटर अकाउंट से पर्सनल अकाउंट पे कन्वर्ट करा, विद इन थर्टी सेकेंड्स या उससे भी कम में हो गया था, एंड मैंने इंस्टेंटली उसको प्राइवेट कर दिया। अब जब मेरा अकाउंट प्राइवेट है तो मुझे कोई फॉलो नहीं कर पाएगा, वो सीधा फॉलो रिक्वेस्ट में आएंगे अकाउंट। तो मैंने जैसे ये स्विच करा तो मैंने रियलाइज़ करा कि ना मुझे रिक्वेस्ट आ रही थी ना कुछ, तो मे बी ये कुछ ट्रिगर किया था किसी ने कि।
वो जस्ट पब्लिक अकाउंट है तो वहाँ फॉलोअर्स बढ़ रहे हैं। तो मैंने थोड़े आधे घंटे के लिए उसको प्राइवेट करा, देन वापस पब्लिक करा। तो अभी तक तो कुछ ऐसे फॉलोअर्स बढ़े नहीं हैं जो फेक फॉलोअर्स हैं या बॉट अकाउंट्स। तो ये चीज़ है, अगर आप प्रिवेंट करना चाह रहे हो आप अपने अकाउंट को प्राइवेट कर देना थोड़े टाइम के लिए, तो ये चीज़ सही हो जाएगा। बाकी अब बात आती है मैं इन फॉलोअर्स का क्या करूँगा। तो अब ये वीडियो बना के एडिट करने के बाद मैं आराम से बैठूँगा, वो जो 400-500 फॉलोअर्स मतलब अकाउंट्स हैं फेक बॉट अकाउंट्स, उनके हैंडल जो मुझे अजीब लगेंगे मैं उनको हटा दूंगा। बिकॉज किसी ने मेरे को सजेस्ट करा था, काफ़ी लोग आप लोगों ने अगेन डीएम में सजेस्ट करा कि थर्ड पार्टी ऐप्स हैं जहाँ पे जाके मैं फ़िल्टर कर सकता हूँ, बॉट अकाउंट्स को हटा सकता हूँ। बट ऑनेस्टली मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा, एडवाइस करूँगा, जितना हो सके थर्ड पार्टी ऐप्स में अपना लॉगिन मत करना। बिकॉज अगर आप पासवर्ड और आईडी और पासवर्ड वहाँ डाल रहे हो और आपका डेटा कल को चोरी होता है, कुछ भी होता है, तो आपका अकाउंट हैक हो सकता है। सो इट्स बेटर, अब मैं मैनुअली करूँगा बैठ के, सो देखते हैं कैसा जाता है। instagram पे मैं अपडेट करता रहूँगा। सो यही था, मैंने सोचा आपके साथ शेयर करते हैं कि भाई क्या चल रहा है, कैसे, क्या इसके नेगेटिव पॉइंट्स हैं, कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं। आई होप आपके लिए इन फ्यूचर यूज़फुल रहेगा। मैं मिलता हूँ आपसे आगे इसी तरह इंटरेस्टिंग एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियोस में। तब तक take care and keep clicking, and fake followers पे मत जाओ यार, अगर ख़रीद भी रहे हो लॉन्ग टर्म बेनिफिट नहीं होगा।